समय निकालकर जरूर पढ़ें। एक, दवाई लेने के बाद अंगूर खाने से आपकी मौत भी हो सकती है। दो, एक सिगरेट आपकी जिंदगी के 11 मिनट कम करती है। तीन, ज़्यादा टेंशन लेने से आपका खून गाढ़ा होने लगता है, जिससे खून के थक्के बनने लगते हैं। यही कारण है कि ज़्यादा टेंशन लेने से हार्ट अटैक आ सकता है। चार, सुबह खाली पेट चाय नहीं पीनी चाहिए क्योंकि इसमें मौजूद कैफीन से ब्रेन पावर कम होती है और एसिडिटी की शिकायत होने लगती है। क्या आप जानते हैं, एक ग्लास गर्म पानी इतना कारगर है कि इससे शरीर का सत्तर प्रतिशत दर्द खत्म हो जाता है। अंडरस्को गर्म पानी किसी पेन किलर से भी तेज काम करता है, लेकिन ध्यान रखें बहुत ज़्यादा गर्म पानी ना पिए। एल्यूमिनियम के बर्तनों के प्रयोग से अंग्रेजों ने देशभक्त भारतीय कैदियों को रोगी बनाया था। एल्यूमिनियम का प्रयोग न करें। शरबत और नारियल पानी सुबह 11 बजे के पहले अमृत है, उसके बाद इसका सेवन करने से परहेज करें। तेज पंखे के नीचे या सी में सोने से मोटापा बढ़ता है। खड़े खड़े पानी पीने वाले का घुटना दुनिया का कोई डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता। पानी हमेशा बैठ के पिएं। कुकर में दाल गलती है, पकती नहीं, इसलिए गैस और एसिडिटी होती रहती है। जितना हो सके दाल को बिना प्रेशर के खुला ही पकाए। किसके साथ क्या ना खाएं। एक, दूध और दही कभी भी एक साथ न खाएं। दो, दूध के साथ संतरे का जूस नहीं पीना चाहिए। तीन, मछली के साथ दही नहीं खाएं। चार, तरबूज खाने के बाद पानी पीने से लूज मोशन हो सकते हैं। पाँच, संतरा और केला एक साथ नहीं खाना चाहिए। छह, दही के साथ केला नहीं खाना चाहिए। सात, दूध के साथ मूली भी नहीं खाएं। आठ, पके हुए चावल के साथ सिरका ना खाएं। नौ, दूध के साथ खरबूजा और खीरा नहीं खाएं। दस, दही खाने के बाद दूध नहीं पीना चाहिए। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करें। आपके एक एक लाइक से मुझे सपोर्ट मिलती है। यह ऊपर जो आप स्क्रीन पर वीडियो देख रहे हैं, इन्हें ज़रूर क्लिक करके देखिए। Thanks for watching.